भारतिय गाई काउ में बेजोड लता मंगेशकर लेखक कुमार गानधरू बताते हैं सालों पहले की बात है जब मैं बिमार था और बिस्तर में पड़े पड़े अपने रेडियो में गाने सुन रहा था कि तभी रेडियो से एक बड़ी ही सुरीली आवाज में किसी महिला के गाने की आवाज आई वो स्वर सीध है सीध है मेरे दिल में जाके लगा मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर कर इतनी सुरीली आवाज है तो है किसकी खेर गाना खतम होते ही गाईका का नाम गोशित किया गया लता मंगेशकर मैंने आज से पहले ये नाम कभी नहीं सुना था नाम सुनते ही मैं तो एकदम व्याकुल हो गया उनके और गाने सुनने और उनके बारे में जानने के लिए उनके बारे में जानने की कोशिस की तो पता चला लता जी कोई और नहीं गायक दीनानाथ मंगेशकर जी की बेटी ही है और दीनानाथ जी के द्वारा सिखाए गए वो सुर्टाल के साथ जब लता जी की कोमल और मधूर आवाज मिली तो नूर जहां जैसी प्रसिद्ध गाय का भी उनका मुकाबला ना कर बाई लता मंगेशकर जी के पहले लोग सास्त्रिय संगीत मतलब क्लासिकल म्यूजिक को ही सुनते और उसे ही गाया करते थे लेकिन वो लोग जिने सुर्टाल बगेर का कोई ग्यान ही नहीं था वो तो इन्हें गाही नहीं सकते थे जैसे की ये गाना लेकिन लता मंगेशकर जी गाती थी चित्रपट संगीत मतलब फिल्मी सॉंग जिने गाने के लिए आपको संगीत के कोई भी ग्यान की ज़रूरत नहीं है एक आम इनसान भी इसे बड़ी ही आसानी से बड़ी ही सुरीली आवाज के साथ गा सकता है मतलब हाँ फिर भी थोड़ी बहुत सुर्ट आलतों चाहिए ही चाहिए और ये बोलना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि चित्रबट संगीत मतलब फिल्मी सौंग के फेमस होने की सबसे बड़ी वज़य खुद लता मंगेसकर जी ही है जब उनकी सुरीली आवाज लोगों के कान में पड़ी तो वो लोगों के दिल में एकदम घर कर गई और पता ही नहीं चला कि कब उन्हें 2-2 घंटे के सास्त्री संगीत की जगए 2-2 मिनिट के चित्रबट संगीत से प्यार हो गया आज उन्ही की वज़य से भारत के कोने कोने में वो बच्चे जिने संगीत का कोई भी ज्यान नहीं वो बिना सुर्ताल सीखे सुरीली आवाज में गाना गापा रहे हैं वैसे लता जी की ये लोग प्रियता की सबसे बड़ी बज़य उनके स्वरों की निर्मलता है वो इतने प्यार से स्वरों का उचारण करती हैं कि आप उनमें कहीं खो ही जाओ और हाँ उनके गानों की एक और विशेष्टा है उनके स्वरों के बीच का टांजीशन पता ही नहीं चलता कब स्वर बदल गया कब सब्द बदल गया ऐसा लगता है मानो सारे स्वर एक दूसरे के साथ कहीं जुड़े हुए हैं लेकिन हाँ जिस तरह दुनिया की सारी चीजें पर्फेक्ट नहीं है उसी तरह लता जी भी सारे गाने को गाने में पर्फेक्ट नहीं है जब वो किसी धीरे लैवाले गाने को गाती है जिसमें दर्द हो, ब्रेक अप वाली टोन हो तो वो अवाज दिल को कहीं न कहीं छू नहीं पाती लेकिन हाँ, जब वो प्यार से भरे तेज लेवाले गाने को गाती हैं तो उसका क्या ही कहना, वो तो सीधे दिल को जाके लगता है उनके संगीत में एक और छोटी सी कमी है उनके संगीत आम तोर पे उची पटी, मतलब हाई एम्प्लिट्यूड में गाय जाते हैं अब पता नहीं ये लेता जी की गलती है या गाना गवाने वाले डायरेक्टर्स की जो उन्हें इतना तेज गाना गवाते हैं वैसे कुछ लोग मुझसे ये भी पूशते हैं लैता जी तो सिर्फ चित्रपट संगीत ही गाती हैं क्या वो दो-दो-तीन-तीन घंटे वाले सास्त्रिय संगीत मतलब क्लासिकल सौंग भी गा सकती हैं क्या तो इसका एक मातर सरल जवाब यही है कि इन्हें आपस में हम कंपेर ही नहीं कर सकते चित्रपट संगीत मतलब फिल्मी सौंग में सुर्टाल से ज़्यादा लै पे ध्यान दिया जाता है गाने में सुर्टाल हो या ना हो लेकिन वो दिल को सुनने में बहुत अच्छा लगना चाहिए और वहीं दूसरी तरफ क्लासिकल म्यूजिक मतलब सास्त्रिय संगीत में लै से ज़्यादा सुर्व और ताल पे ध्यान दिया जाता है और चलो माना कि लता जी दो तीन घंटे के सास्त्रिय संगीत ना भी गा पाए तो क्या कोई सास्त्री संगीत गाने वाला गायक दो तीन मिनिट के चित्रपट संगीत में लता जी जैसे अलग-अलग भाव ला सकता है क्या? नहीं न? और मुझे तो ये लगता है कि ये खांदानी सास्त्री संगीत गाने वाले गायकों ने चित्रपट संगीत के बारे में ल गंटे के सास्तिय संगीत को गाह भी नहीं पाते थे उससे सुर्ताल क्या खाक सीखेंगे लेकिन आज चित्रपट संगीत की वज़े से वो लोग जिने संगीत का कोई भी ग्यान नहीं है आज पूरे सुर्ताल के साथ गाने गाह पा रहे हैं खैर जो भी हो लता मंगेशकर जी क तो बस यहीं पर खतम होता है हमारे ये प्यार से चैप्टर मिलते हैं अगली वीडियो में अगली चैप्टर के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट पे क्लिक करें